तो बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से History of Kashmir सीरीज़ में। अ, पिछले एपिसोड में हमने ये पढ़ा था कि Queen Didda कौन थी, उसके रीन में अभिनव गुप्त जो थे उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, बाकी के राजा जैसे हर्ष थे उनके बारे में पढ़ा, उकल के बारे में पढ़ा, जयसिम्हा के बारे में पढ़ा। तो अब हम उससे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने पिछला एपिसोड ख़त्म किया था, यहाँ से आगे देखते हैं। श्री जगदेव नाइनटीन, अ, इलेवन हंड्रेड नाइन्टी एट से 1213 के बीच में ये राजा रहे हैं। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको मेंशन करना चाहता हूँ और आपके लिए भी इंपॉर्टेंट होंगी ये जानना कि ये वोप्यदेव नाम के जो राजा थे उनके भाई के बेटे थे। ठीक, Vopyadev, son of the brother of Vopyadev. So who was the first elected king of Kashmir. ये पहले ऐसे राजा थे जो चुन के आए थे। अब यहाँ पे चुनाव की जो बात चल रही है ये कोई प्रॉपर डेमोक्रेसी आज की डेट में जो हम देखते हैं वैसी नहीं होगी। You have to understand कि जो मॉडर्न डेमोक्रेसी है वो बहुत रिसेंट फिनोमिना है, तो वैसा तो हम इसको कंपेयर नहीं कर सकते। बट ये वाली इलेक्शन मीन्स के, अ, ऑलिगार्ची टाइप हो सकता है, एक इलीट ग्रुप होगा या कोई आपका जो मंत्रिमंडल होगा उनमें से एक को राजा चुन के नियुक्त किया गया होगा। बट फिर भी एक, अ, ऐसे समय में जब राजा जो होता था वो by the rule of descent आता था, by the concept of purity of blood आता था, उस समय चुनाव होना अपने आप में एक बहुत ऐतिहासिक, अ, पल रहा होगा। तो you should understand and know कि श्री जगदेव जो थे वो पहले चुने हुए राजा कश्मीर के हुए हैं। तो there are traces of democracy in this, you can see the traces of democracy. You cannot compare present days democracy with this democracy, but yes of course evolution is going on. तो वैसा ही एवोल्यूशन हमारे पॉलिटिकल सिस्टम्स में भी है और आइडियोलॉजीज में भी है। तो एक प्रकार का ये एक, एक शिफ्ट था, एक बहुत बड़ा शिफ्ट था, अ, अ, रूलरशिप में और पॉलिटिकल जो वहाँ का माहौल था उसमें। इनके कंट्रीब्यूशन क्या है? Rooted out evil laws in the country and was well versed in science. He was a very well read person. सारे जो खराब लॉ थे उनको इन्होंने हटा करके अच्छे प्रोग्रेसिव लॉज को पास किया। और लेकिन इनके साथ क्या ट्रेजेडी होती है कि अपने टर्म के बीच में इनको ये मिनिस्टर्स जो हैं इनको क्या करते हैं, एक्सपेल कर देते हैं, इनको गद्दी से हटा देते हैं। और, अ, लेकिन, अ, subsequently he, uh, wins over Kashmir again, वो कॉन्कर कर लेते हैं, बट फाइनली इनको जहर दे के इनका जो है मर्डर कर लिया जाता है। He was killed by his lord of the gates. So अब इंपॉर्टेंट चीज़ें कि जयद्रथ नाम के एक स्कॉलर रहे हैं, उन्हें हरिचरित चिंतामणि नाम की एक किताब इनके टेन्योर में लिखी थी। हरिचरित चिंतामणि ये जो किताब थी ये इनके टाइम पे लिखी गई थी। और इनके समकालीन जो, अ, दो मेजर डेवलपमेंट इंडिया में हुई थी वो भी यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। नालंदा को बख्तियार खिलजी ने जल, जो जलाया था वो इसी टाइम के दौरान हुआ था। Nalanda destroyed by Bakhtiyar Khilji, invader belonging to the Turkic tribe, long settled in what is now southern Afghanistan ही। और सेकेंड है कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे, जो कि मोहम्मद गोरी थे, जिसका नाम गुरीड किंग मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी था, जिन्होंने स्लेव डायनेस्टी जो है दिल्ली में शुरू की थी 1206 से 1290 के बीच में, वो भी इन्हीं के समकालीन यानी कि इन्हीं के समय के रहे हैं। उसके बाद एक, एक और इंपॉर्टेंट डायनेस्टी आती है। नाउ ये जो डायनेस्टी है इसको समझ लीजिएगा, अब यहाँ से हम एक शिफ्ट ओवर है, यहाँ से अब एक शिफ्ट आएगी पूरे के पूरे वहाँ के कैरेक्टर की। ये जो दमरा डायनेस्टी है, Damra dynasty is basically a dynasty of transition. Transition से मेरा मतलब ये कि अब तक जितने भी रूल रहे थे वो सिंगल एक कल्चरल कम्युनिटी से आते थे, वो जो कि हिंदू कम्युनिटी जिसको कहा सकते हैं। दमरा डायनेस्टी के बाद यहाँ कश्मीर के अंदर इस्लामिक रूल जो है वो स्टार्ट होता है। जो राजा होंगे यहाँ से आगे वो मुस्लिम राजा आएंगे, और ये एक प्रकार का दमरा डायनेस्टी जो है वो ट्रांजिशन फेस में आता है। और किस तरह से ये दमरा डायनेस्टी के राजा इस रोल में आगे बढ़ते हैं और कैसे एक्सपेडाइट करते हैं ट्रांजिशन को, वो हम इसमें सीखेंगे। तो बहुत सारे इसमें राजा रहे हैं दमरा डायनेस्टी में, लेकिन हम उनकी बात नहीं करेंगे। हम सबसे इंपॉर्टेंट राजा जो हैं किंग सुहदेव की बात करेंगे। सुहदेव के समय में कश्मीर में दो फॉरेनर्स, दो बाहर के लोग आते हैं। तो एक का नाम होता है शाहमीर, जो स्वात से आता है। स्वात वो रीजन है, यदि आप जम्मू कश्मीर को देखोगे जहां से झेलम मुड़ती है पाकिस्तान के लिए, उसके पैरेलल जब आप पाकिस्तान में घुस जाओगे और थोड़ा नदन साइड पे जाओगे तो वो जो वैली वाला रीजन है उसको स्वात वैली कहते हैं। तो स्वात से आता है शाहमीर। बट एक चीज़ और बताता हूँ कि ये फिर भी डिस्प्यूटेड है कि शाहमीर स्वात का रहने वाला था कि ईरान का, लेकिन अब हम एक जो माना जाता है जनरली कि वो स्वात से था, तो हम स्वात को ही लेके चलेंगे, इस पर ज़्यादा डिस्प्यूट नहीं क्रिएट करेंगे। सेकंड, रिंचन नाम का एक व्यक्ति था जो लद्दाख से सुहदेव के राज्य में आता है कश्मीर में, और सुहदेव जो हैं वो इतने ज़्यादा विजनरी ना होने की वजह से इन दोनों ही फॉरेनर्स को जागीरें देते हैं। इनको जागीरदार काफ़ी अच्छी पोजीशन मानी जाती है। जागीरदार is like governor, समझ लो छोटे से राज्य का गवर्नर होता है, उसको जागीरदार कहते हैं। उनको जागीरें यानी कि एक पूरी ज़मीन, एक टेरिटरी का उनको कंट्रोल दे देते हैं। कहाँ पे देते हैं? जो शाहमीर है उनको बारामूला के नज़दीक देते हैं, और जो रिंचन है, रिंचन, रिंचन को लार, लार वैली जो है वहाँ पे ये जागीरें दी जाती हैं। तो दोनों ही शाहमीर और जो रिंचन है वो आगे आने वाले टाइम में कश्मीर में बहुत इंपॉर्टेंट इतिहास में एक रोल प्ले करेंगे, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन इनकी एंट्री कैसे होती है, ये दमरा डायनेस्टी में होती है, किंग सुहदेव के अंडर होती है, ये यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इनकी ये भी याद रखना कहाँ कहाँ पे इनको जागीर दी गई थी। आगे देखते हैं, 1320 ईस्वी की बात है, दुलच्छ नाम का एक मंगोल और इन्वेडर था। मंगोल उस टाइम पे सेंट्रल एशिया में काफ़ी ज़्यादा धमाल मचा रहे थे, तो वो दुलच जो है वो प्लान बनाता है कि मैं क्या करूँगा कि कश्मीर को अटैक करूँगा, इंडिया को अटैक करूँगा। तो कश्मीर को जब वो अटैक करने के लिए अपनी फ़ौज लेकर आता है तो एक मंगोल जो थे ना उस समय पे, उनका एक खौफ था, एक डर था। आप अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ लो इतिहास में, तो उसके मन में भी एक डर था। लोग अलाउद्दीन खिलजी की जो एम्पायर है उसका आप अगर एक्सटेंट देखोगे, अगर ये अलाउद्दीन खिलजी का एम्पायर है तो ये कश्मीर है, तो जितना बड़ा एम्पायर होगा उतना बड़ा रिसोर्स होगा। तो अलाउद्दीन खिलजी के पास कितने रिसोर्सेज थे, वो भी डर रहा है। तो सोचो कश्मीर का जो राजा छोटी सी एम्पायर को रूल करता है, उसके रिसोर्सेज भी छोटे होंगे, तो वो कैसे इतनी बड़ी फियरसम फाइटिंग फोर्स को कंट्रोल करेगा? काफ़ी मुश्किल हो जाएगा उसके लिए। इतनी बड़ी जो लड़ाके हैं, मंगोल लड़ाके हैं, उनको कैसे रोके? तो ये डर था। लेकिन इस डर में सुहदेव जो थे वो बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक ब्लंडर कर बैठे। सुहदेव क्या करते हैं, दुलच्छ को खरीदने का प्रयास करते हैं। उसको कहते हैं कि भाई तू थोड़े मेरे से पैसे ले ले जितने तेरे को चाहिए, बट हमारे राज्य को और हमारी जनता को छोड़ दे। ये जो स्पाइनलेस एटीट्यूड सुहदेव यहाँ पे दिखाते हैं उसकी वजहें हो सकती हैं जिसमें हम चर्चा कर सकते हैं कि राजा नहीं चाहते थे युद्ध में जाना, अपनी प्रजा का सत्यानाश करना, अपनी सेना के अधिकारियों को मरते हुए देखना शायद नहीं चाहते होंगे। शायद उनका मोटिव अच्छा ही होगा कि वो मतलब कत्लो गारत से बचाना चाहते थे अपने रीजन को, अपने सिपाहियों को, अपनी सेना को, अपनी जनता को, इस वजह से वो ये स्टेप करते हैं। बट अब दूसरे पर्सपेक्टिव से सोचिए, जिसको मैंने स्ट्रेटेजिक ब्लंडर कहा। एक लुटेरा आपको लूटने आ रहा है और लूटने के लिए वो आपसे नेगोशिएट नहीं कर रहा, वो बोलता है कि मैं आपको मारूंगा, आपकी पूरी राज्य को लूटूंगा, जितनी वेल्थ मिलेगी सारी उठा के ले जाऊंगा। आप उसे बोलते हो कि भाई तू इतने पैसे ले ले और उसको छोड़ दे। तो उस लुटेरे के मन में ये ख्याल आता है कि अगर ये इतने पैसे मुझे आगे आकर दे रहा है तो ना जाने इसके पास खुद कितने पैसे होंगे। तो समझ रहे हो, आपने बेसिकली उसको बाई ऑफ नहीं किया, आपने उसके मन में ये जो सस्पिशन था कि भाई Kashmir is a very wealthy state, वो और ज़्यादा एनफोर्स कर दिया पावरफुली। अब तो उसको लगा कि भाई इस रीजन को लूटना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक आदमी आपको आगे से आकर के एक लाख रुपया दे रहा है और बोलता है भाई मेरे घर में मत आना, मेरे घर को छोड़ दो, मत लूटना, इसका मतलब तेरे घर में एक लाख से ज़्यादा पैसे पड़े हैं तो मैं लूटूंगा। तो इस तरह से दुलच जो है वो इन्वेड करता है और राजा अपनी जान को बचाने के लिए वहाँ से भाग के किश्तवाड़ वाला जो रीजन है वहाँ पर छुप जाते हैं। तो दुलच्छ ने फिर कश्मीर में आके जो कत्लो गारत की है, जो लूटा है, जो जनता को मारा है, cutting across the regions of Kashmir, बहुत भारी भयंकर स्केल पे उसने कश्मीर रीजन में नौ महीने तक, can you even imagine, नौ महीने तक उसकी फौजें गांव-गांव जाकर के लूटती थी, स्लेव्स बना करके यहाँ के बच्चों और औरतों को वापस ले गए जिन्हें सेंट्रल एशिया में बेचा गया। वहाँ से भी पैसा उन्होंने इकट्ठा किया, क्योंकि स्लेवरी इनके कल्चर में बड़ी ज़्यादा, जो मंगोल्स थे इनके कल्चर में बड़ी ज़्यादा वो मानी, मतलब उसको लेजिटिमेसी थी, उस, उसकी मान्यता थी। यहाँ से बच्चों और औरतों को उठा के ले गए, यहाँ के जो भी मंदिर थे उनको तोड़ा गया, उनकी वेल्थ को लूटा गया, क्योंकि मंदिर जनरली बहुत रिच प्लेसेस माने जाती थी इंडिया में, क्योंकि लोग अपनी वेल्थ का बहुत बड़ा हिस्सा मंदिरों में डोनेट किया करते थे, तो उनको लूटा गया। इस प्रकार से नौ महीने तक गांव-गांव फसलों को लूटा गया, जो इनके हाथ आए यार, पागल कुत्तों की तरह जब ये पड़ गए तो उनको जो दिखा इन्होंने लूट लिया। तो अब इनकी लूट का जो मैं आपको एक, एक जोन राजा, जो जैसे राजतरंगिनी के बारे में बताया था, कलहन के बाद जोन राजा लिखते हैं राजतरंगिनी को, जोन राजा के शब्दों में ये कहा जाता है कि कश्मीर वैसा हो गया जैसा अपनी क्रिएशन से पहले था। यानी कि जब वो पूरी तरह से डेजर्टेड था, एक मतलब झील के अंदर समाया हुआ था, मतलब टोटली डेजर्टेड, इस प्रकार से कश्मीर टोटली डेजर्टेड हो गया after the invasion of Duloch. तो दुलच का कहर आप कश्मीर में देख सकते हैं किस स्केल का होगा। तो <clears throat> ऐसा है कि जब दुलच ये सब यहाँ पे क्रिएट कर रहा था और यहाँ से जब लूट के वापस जाते तो उसके बाद क्या होता है, रिंचन नाम का जो जागीरदार था, सुहदेवा भागे ना, सुहदेव यहाँ से चले गए, तो रिंचन को एक ओपनिंग मिल गई कि अब वो राजा की जगह को एक्वायर कर सकता है। तो रिंचन जो है बेसिकली उसने कश्मीर में एक डायनेस्टी स्टार्ट की थी, जुलशू डायनेस्टी। ये थोड़ा मैंने आगे पीछे कर लिया, इस पर बताऊंगा आपको कि कैसे वो राजा बनता है, लेकिन इतना एक आपके फैक्ट्स के लिए कि रिंचन जो है वो डायनेस्टी जो स्टार्ट करेगा उसको जुलशू डायनेस्टी बोलते हैं। रिंचन बेसिकली मुस्लिम नहीं था, रिंचन पहला मुस्लिम किंग तो कश्मीर का है, लेकिन he is not a Muslim by birth. जब वो कश्मीर में आता है तो उस समय तक वो एक बुद्धिस्ट प्रिंस था, he was a Buddhist prince from Ladakh. इसका असली नाम था लाशन ग्वालबू रिंचन, ये इसका असली नाम था रिंचन का। तो ये एक बुद्धिस्ट प्रिंस था लद्दाख का जो आकर के बसता है लार में, कश्मीर में। तो जब आफ्टर कन्वर्जन राजा बनने के बाद इसका नाम होता है सदरुद्दीन शाह, ये नाम याद रखिएगा, जुलशू डायनेस्टी जो उसने एस्टेब्लिश की थी। इसका असली नाम, रिंचन का असली नाम ये रहा लासा ग्वालबू रिंचन, और इसका कन्वर्जन के बाद का नाम सदरुद्दीन शाह। कैसे बनता है ये, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। जब दुलच कश्मीर को लूट रहा था और वहाँ का प्रोटेक्टर राजा सुहदेव स्पाइनलेसली छोड़ करके जंग किश्तवाड़ में अपनी जान बचा रहा था, तो उस समय इस इंसान ने, रिंचन ने अपने इलाके में काफ़ी लूट खसूट मचाई और वहाँ पे प्लंडरिंग स्टार्ट कर दी। जो जिसका र-, ज-, मतलब इसके पास जो जागीर थी इसने उसी को लूटा, अपनी ही जागीर को लूटा और अपनी अथॉरिटी वहाँ पे असर्ट की एज अ राजा। अब वो अपने आप को वहाँ का जागीरदार नहीं बोलता था, बोलता मैं यहाँ का राजा हूँ।
तो वो प्रोक्लेम कर लेता है throne of Kashmir, because there is a vacuum, कोई राजा है ही नहीं कश्मीर में। तो अब रिंचन ने अपने एरिया में जब अपने आप को राजा बना लिया तो सडनली वो थोड़ा सा पावरफुल व्यक्ति हो गया सबके बीच में, और उसने यहाँ से आकर के क्या कर लिया, अपने आप को राजा प्रोक्लेम कर लिया कश्मीर का। लेकिन ऐसा नहीं था कि सारे के सारे जो कश्मीर में पीछे रूल कर रहे थे वो इतने डरपोक थे। एक चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री रहे हैं सुहदेव के मुख्यमंत्री, जिनका नाम था रामचंद्र। ये मुख्यमंत्री रामचंद्र जो थे ये अभी भी कश्मीर में डटे हुए थे और दरबार में ये अपने कंट्रोल से दरबार को चला रहे थे। तो रिंचन को समझ आ गई थी कि राजा बनने की जो उसकी एक अभिलाषा है, एक इच्छा है, उसमें सबसे बड़ी ऑब्स्टेकल अगर कोई क्रिएट करेगा तो वो और कोई नहीं होगा बल्कि रामचंद्र होगा, क्योंकि रामचंद्र को वहाँ के जो कोर्ट थे, वहाँ के जो मंत्री संतरी तंत्री जितने भी थे, उनका समर्थन हासिल था, क्योंकि वो वहाँ का लोकल था और रिंचन आउटसाइडर था। तो आउटसाइडर के प्रति सस्पिशन प्लस उसकी हरकतों के प्रति सस्पिशन, शायद रिंचन को यह एहसास था कि वो इस तरह से यहाँ पे राजा नहीं बन पाएगा। तो Rinchan was a very cunning person, उसने जहर देके एलिमिनेट कर दिया रामचंद्रा को। He got him eliminated by deceit and became the king of Kashmir. जब रिंचन ने रामचंद्र को मार दिया तो उसके रास्ते का एकमात्र कांटा हट चुका था। तो अब रिंचन का रास्ता साफ था, तो रिंचन बन गया कश्मीर का king. He became the king of Kashmir. He proclaimed himself to be the king of Kashmir. तो अब एक पॉइंट तो आप समझ लो, एक बाहर का आदमी जो देखने में भी कश्मीर के लोगों जैसा नहीं दिखता है, I mean there is a difference of ethnicity ना, इस चीज़ को तो हम मानते हैं विदाउट बीइंग क्या बोलते हैं उसको, रेसिस्ट। मैं ये बात बोल रहा हूँ कि अब ये बंदा दिखने में थोड़ा डिफरेंट है। अब उस ज़माने में तो ह्यूमन राइट्स, इक्वालिटी, ये सब ब्लैक लाइफ्स मैटर तो नहीं था ना उस टाइम पे। तो उस टाइम पे तो भाई एथनिसिटी के हिसाब से लोग एक दूसरे को इन्फीरियर सुपीरियर मानते थे। जो मेजॉरिटी कम्युनिटी होती थी वो दूसरे रेस को इन्फीरियर मानती थी। तो कश्मीर के लोग कैसे एक्सेप्ट कर लेते एक आउटसाइडर जो एक अलग एथनो लिंग्विस्टिक कम्युनिटी से आता है वो हमारा रूलर बन जाए। तो लेजिटिमेसी कंसर्न, पूरा पूरा का पूरा जो पॉलिटिकल साइंस का एक वो है ना सब्जेक्ट मैटर, वो यही है कि राजा राजा क्यों होगा, उसके पास क्या लेजिटिमेट राइट है, क्या अधिकार है उसके पास अपने आप को राजा कहने का, और क्यों जनता उसको ओबे करे, why public should obey the king, क्या लेजिटिमेट राइट है। तो अलग अलग समय पे ये लेजिटिमेसी का जो कंसेप्ट है ये अलग अलग तरीके से जाना जाता है। एक समय पे इस इसे कहा जाता था द रूल ऑफ डिसेंट, कि एक परिवार जो है उसको माना जाता था कि इनका प्योर ब्लड है, ये पावरफुल है, या भगवान के जो नूर है, जो अल्लाह का नूर है वो इनमें है, या फिर भगवान की वो जो इमेज है वो धरती के ऊपर ये राजा है, तो इसके वंशज जो हैं वो लेजिटिमेट रूलर्स हैं और जनता इस चीज़ को मानती थी।
कुछ सोसाइटीज़ में माइट वाज राइट, जो सबसे पावरफुल होता था वो मार काट के अपने आप को आगे लाता था। लेकिन इन दोनों में से अगर आप देखोगे ना तो बेटर डिसेंट वाला रहेगा। Although I I agree both are bad, but we have to choose the lesser of the evils. जब दो राजा अपने क्लेम के लिए, थ्रोन के लिए आपस में लड़ेंगे तो हजारों नहीं लाखों के तादाद में जनता मारी जाएगी, यानी एक कुर्सी के पीछे लाखों लोग मारे जाएंगे। तो इस प्रकार का जो ट्रांजिशन था पावर का वो डेंजरस है। माइट is right वाला ना, एटलीस्ट डिसेंट वाला सही था उस जमाने के हिसाब से। तो वहाँ के जो इंटेलेक्चुअल्स थे उन्होंने मान लिया कि ठीक है एक ही परिवार से होगा, लेकिन इसकी वजह से क्या होता है, एक स्टेबिलिटी सी आ जाती है। अगर झगड़ा होगा भी तो परिवार के दो तीन बंदों में होगा, एक आधा मर भी गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आम जनता उससे बची रहेगी। तो आज की डेट में वो कंसेप्ट है डेमोक्रेसी का, पर जनता जिसके साथ है वो राजा बनेगा। तो लुक एट किस, किस, किस तरह का एवोल्यूशन हम देखते हैं कि जनता के कंसर्न भी एड्रेस हो रहे हैं और एक ट्रूली लेजिटिमेट सरकारें आज की डेट में पूरी दुनिया में आती हैं जहां जहां डेमोक्रेसी है। तो रिंचन के पास क्या प्रॉब्लम है, इतनी बड़ी कहानी सुनाने का प्रॉब्लम लेजिटिमेसी का। वो कैसे अपने आप को लेजिटिमेट राजा बनाए, कैसे कहे कि मैं लेजिटिमेट राजा हूं। उसके मन में दो चीजें आई। नंबर एक, नंबर एक जो था कि वो इनके जैसा बन जाए, यानी कि he should adopt Hindu religion, जो वहां का मेजॉरिटी रिलीजन था वो उस हिंदू रिलीजन को अगर अडॉप्ट कर लेता है, if he becomes Hindu, तो शायद वहां की जनता उसको एक्सेप्ट कर ले। पहला ये। दूसरा, उसको पता था कि राजा जो, राजा नहीं सही, मुख्यमंत्री जो वहां के थे रामचंद्र, उसको बहुत ज्यादा सपोर्ट था वहां के मंत्रिमंडल का। तो उसकी मृत्यु के बाद ऑब्वियस सी बात है ये जो सपोर्ट है ये शिफ्ट हो जाएगा रामचंद्र के बच्चों पे। तो अगर किसी प्रकार से उसके बच्चों को कॉन्फिडेंस में ले लेता है, अपनी तरफ कर लेता है, तो लेजिटिमेसी बढ़ जाएगी। तो second was he married off, he married the daughter of Ramchandra, Ramchandra की बेटी से विवाह कर लिया एक, और दूसरा अपने आप को हिंदू बनने का उसको ये आइडिया इसके मन में दो आ गए, मैं यही पहला तो कि मैं हिंदू बनता हूं, दूसरा मैं रामचंद्र की बेटी से विवाह करता हूं। होता क्या है अब आगे देखते हैं। रिंचना Kota Rani जो रामचंद्र की क्या थी, Kota Rani क्या थी, बेटी थी, उससे शादी करता है लेजिटिमेसी पाने के लिए, और अपने आप को बोलता है कि मैं हिंदू धर्म को अडॉप्ट कर लूंगा। तो इसी के साथ वो एक चीज और करता है कि शाह मीर को अपना मिनिस्टर, मंत्री नियुक्त करता है शाह मीर। अब आपको पता चल गया शाह मीर जो दूसरा वाला था बारामूला के पास जागीरदार जो था, उसको वो अपना मिनिस्टर बना लेता है। वो भी बाहर से था, ये भी बाहर से था। तो थोड़ी मंत्रिमंडल के अंदर भी एक लेजिटिमेसी आ गई, नहीं नहीं बाहर के लोग भी आके रूल कर सकते हैं। तो वहां के जो कश्मीर के ब्राह्मण्स थे, they sat together, they realise कि ये बाहर का बंदा है, इसको हम नहीं ले सकते। तो they came to the king and said कि महाराज हमारे धर्म के अंदर कोई भी वैदिक इंजंक्शन ही नहीं है कन्वर्जन का, we don't find any mantra, any Ritual to convert somebody into the fold of Hinduism. तो आपको हिंदू नहीं बनाया जा सकता। इस पर रिंचन बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाता है, वो राजा होता है। और उसी समय वहाँ पे बुलबुल शाह नाम के एक जो इस्लामिक स्कॉलर फिलोसोफर रहे हैं, कश्मीर में आते हैं और वो इसको रिंचन को इस्लाम के फोल्ड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इसके बाद उसका नाम पड़ता है सदरुद्दीन शाह। ये जो नाम है ये उसके बाद वो अडॉप्ट करता है और उसकी पहली मुस्लिम राजा बनने का गौरव प्राप्त होता है रिंचन को कश्मीर के अंदर। रिंचन क्या बन गया अब? Kota Rani से शादी कर ली और वहाँ का राजा बन गया सदरुद्दीन शाह के नाम से। तीन साल का इसका रूल है, तीन ही साल, तेरह सौ बीस से तेईस तक शायद। अब ये Kota Rani क्यों इंपॉर्टेंट है? मैंने पहले भी एक सवाल किया था कि Kota Rani is very important. Recently news में थी Kota Rani. आप में से बहुत सारे बच्चे इस पर रिसर्च कीजिएगा, जानना बहुत ज़रूरी है Kota Rani न्यूज़ में क्यों थी। Let me give you a hint, public safety act, ये इस पर एक हिंट है, आप इसके बारे में रिसर्च कीजिए, गूगल सर्च कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि Kota Rani का नाम न्यूज़ में क्यों था। Kota Rani कौन थी ये आपको उसका इतिहास मैंने बता दिया। अब आगे इसकी ट्रेजेडीज को सुनते हैं। आफ्टर कन्वर्जन, जैसे ही वो इस्लाम को कबूल करता है, रिंचन अपने आप को सदरुद्दीन शाह नाम का राजा बनाता है, तो वो श्रीनगर का नाम बदल के, क्योंकि श्रीनगर जो है वो लक्ष्मी के नाम पे है, Shri is use for Lakshmi, when we say Srinagar की लक्ष्मी का नगर, तो श्री राम कहते हैं, तो इसका मतलब नहीं कि वो जैसे हम अपने पिता के साथ या किसी के साथ श्री लगाते हैं वो वाले, श्री का मतलब होता है लक्ष्मी देवी। तो लक्ष्मी के राम, इस प्रकार से जो सीता के राम जो वर्ड है वैसा है। तो थोड़ा बताना ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये चीज़ बताई। Although it is not concern with our this subject history of Kashmir, but Srinagar जो है वो लक्ष्मी देवी के नाम से है। उसका नाम रिंचन पूरा करता है और एक मस्जिद बनाता है जिसका नाम है बोध मस्जिद, यानी कि बिग मॉस्क इन कश्मीर। मेरे को इसकी कोई पिक्चर नहीं मिली है, मिलती तो मैं डेफिनेटली आपसे शेयर करता। बोध मस्जिद नाम की एक मस्जिद बनाता है। ये मस्जिद पहली मस्जिद बनती है कश्मीर की, इसलिए इसका नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है आपको बताना। बोध मशीद कश्मीरी में बोलते हैं और बिग मॉस्क इसका मतलब हुआ। कश्मीर की पहली मुस्लिम इमारत जो थी, एक मस्जिद जो थी, वो यही है। इसको बाद में तोड़ दिया जाता है और उसकी जगह एक छोटा सा स्ट्रक्चर आज की डेट में होगा वहाँ पे, बट मुझे कोई तस्वीर नहीं मिली है इसकी। और रिंचन के टाइम पे ही एक और मस्जिद बनती है अली कदल पे, और वो अपने जो मेंटर स्पिरिचुअल उनके गुरु थे बुलबुल शाह, उनकी याद में एक खनका बनाते हैं, उनके ऑनर में एक खनका बनाते हैं जिसका नाम था खनका ए I I I forgot the name, sorry कुछ आ, आ, होगा, आई आई चलो जैसे आगे आते हैं उसके बारे में बात करते हैं। खनका के बाद वो एक लंगर लगाते हैं जहाँ पे मतलब लोगों को, आम लोगों को खाना वाना मिलता है उस तरह से, और उसका नाम था बुलबुल लंगर, उनके जो स्पिरिचुअल मास्टर थे उनके नाम पे। तो वहाँ पे दो दिन में लोगों को दो बार खाना खिलाया जाता था। ये तस्वीर है खनका बुलबुल शाह, सॉरी इसका नाम था जो उन्होंने बनाया था। बहुत खूबसूरत बिल्डिंग है, देख सकते हो पिक्चर में। खनका बुलबुल शाह जो था ये रिंचन ने बनवाया था। हो सकता है ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारी मॉडिफिकेशंस रिस्टोरेशन के टाइम की गई हों, वैसा ओरिजिनल स्ट्रक्चर ना हो, बट इसका जो स्पिरिट है ये ओरिजिनल आज तक इंटैक्ट है।
तो रिंचन के बाद उड्यान देव, उड्यान देव जो हैं वो सुहदेव नाम के जो राजा थे उनके ही क्या है, भाई हैं उनके। तो जब मृत्यु हो जाती है रिंचन की, तो वो जहाँ का मंत्रिमंडल था जो कश्मीर का, वो उड्यान देव को वापस इनवाइट करते हैं और बोलते हैं आप यहाँ के लेजिटिमेट रूलर हो, दमरा डायनेस्टी के एक वंशज हो, तो आप आके प्लीज़ अपना राजपाट संभाल लो। तो उड्यान देव जब वापस आते हैं तो रिंचन मर चुका है, तो Kota Rani से विवाह करके क्या बन जाते हैं, वहाँ के राजा बन जाते हैं, Kota Rani के पति बन जाते हैं और वहाँ के राजा बन जाते हैं। इतिहास अपने आप को फिर से दोहराता है। इस बार अछल नाम का एक मंगोल इन्वेडर, पहले कौन सा दुलच, अब अछल नाम का एक मंगोल इन्वेडर, उसको भी ये जागती है एक अंदर से, उसकी आत्मा से आवाज़ आती है कि भाई अब हम भी लूटेंगे, क्योंकि जो हमारे दुलच अंकल थे वो तो बहुत पैसा कमा के आए थे, तो अब बेटा भी जाएगा कश्मीर लूटने। तो जब अछल इन्वेड करता है कश्मीर को, तो अगेन धमरा डायनेस्टी के राजा Udyan Dev fleds from Srinagar to Ladakh, वो कश्मीर छोड़ के लद्दाख में अपनी जान बचा के भाग जाते हैं। लेकिन यहाँ पे Kota Rani शाहमीर के साथ, शाहमीर उनका मिनिस्टर था, ठीक है ना, उसको रिंचन ने अपॉइंट किया था तो वो मिनिस्टर रहा। दोनों मिलकर के काफ़ी ब्रेवली इस अछल को फेस करते हैं, मजबूर कर देते हैं उसको रिट्रीट के लिए। तो अछल फाइनली हार के वहाँ से वापस भाग जाता है। तो अब क्या होगा, शाहमीर जो है वो जनता की नज़रों में एक हीरो बन गया, जिसने क्या कर लिया, कश्मीर को बचा लिया। क्योंकि एक मेमोरी थी ना, बहुत उनके फ्रेश मेमोरी थी उनके माइंड में कि किस तरह से इन मंगोलों ने कश्मीर को लूटा था नौ महीने तक, औरतों बच्चों तक को उठा करके यहाँ से ले गए थे बेचने के लिए। तो भाई शाह मीर ने हमें बचा लिया, हमारे मंत्री ने रानी के साथ मिलकर बचा लिया, तो हीरो बन गया शाहमीर, बिकेम अ हीरो। और अल्टीमेटली ये जंग होने के बाद उड्यान देव वापस आकर के राजा बन जाते हैं, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है तेरह सौ अठतीस में, उनकी मृत्यु हो जाती है। तो उनकी मृत्यु के बाद यहाँ पे शुरू होगी शाह मीर डायनेस्टी, शाह मीर आकर के राजा बन जाएगा। उसके ऊपर हम बहुत गहन चिंतन करेंगे और उस पर पढ़ेंगे कि शाहमीर डायनेस्टी कैसे कैसे कश्मीर में रूल करती है, लेकिन वो अगले वीडियो में होगा। तब तक आप इस वीडियो को ध्यान से एक दो बार देखिए, नोट्स बनाइए, रिवाइज कीजिए। After this I finish this series I will make an announcement. मैं किसी न किसी ग्रुप में जितने भी पीडीएफ्स मैंने बनाए हैं वो आपसे शेयर कर लूँगा, आप उसके प्रिंट निकाल के भी उससे रिवाइज कर लीजिएगा। बट एक रिक्वेस्ट रहेगी कि एटलीस्ट इन वीडियोज़ को एक दो बार अच्छे से देखिएगा। अच्छे से देखने के बाद आप उसके ऊपर आ, मतलब नोट्स भी अपने बना लें। अगर आपको कहीं और से भी आपने पढ़ा है तो अपने नोट्स में ना वो ऐड सब्ट्रैक्ट करना थोड़ा आसान हो जाता है, तो ऐसा ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और एक काम और, शेयर भी ज़रूर कीजिए ये वीडियो। अगर आपको लगता है कि आपके कोई मित्र हैं जो तैयारी कर रहे हैं तो उनसे ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, वो भी इसका फ़ायदा उठाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलते हैं शाहमीर डायनेस्टी के साथ।